हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए video में। आज के इस video में बात करने जा रहे हैं nifty Bank के बारे में। bank nifty एक इंडेक्स फंड है जिसे एनएसई के द्वारा लॉन्च किया गया था और एनएसई के द्वारा ही मेंटेन एंड मैनेज किया जाता है। और इस इंडेक्स फंड में टॉप ऐसे कौन से बैंक्स हैं, प्राइवेट बैंक है। एक एक्चुअली प्राइवेट बैंक का एक अलग इंडेक्स है, बैंक का एक अलग इंडेक्स है। तो इस बैंक bank nifty में प्राइवेट एंड पीएसयूज दोनों आ जाते हैं। प्राइवेट बैंक का एक सेपरेट इंडेक्स है जो किसी और video में लोग बात करेंगे। ये हम आपको स्क्रीन पे ले चलते हैं और इस चीज़ को दिखाते हैं। तो जो बैंक सिर्फ बैंक है, bank nifty, तो bank nifty में ऐसे कौन से Top 5 shares हैं उसको आज हम लोग इस video में कवर करने जा रहे हैं। Top 5 shares for bank Nifty, ठीक है। और इस Top 5 shares को बेसिकली एनएसई क्या करती है, एनएसई जो है वो हर मंथ के last trading day, last trading day को एक रिपोर्ट पब्लिश करती है और उसमें एनएसई जो है उस चीज़ को इंटीमेट करती है कि bank nifty में बैंक nifty Bank में Top 5 shares कौन कौन से हैं। तो बेसिकली उस रिपोर्ट में टॉप 10 shares होते हैं और हम लोगों ने चूज़ किया था Top 5 शेयर जो हम आपके सामने इस video में शेयर करेंगे। तो अगर आप देखेंगे सबसे पहला जो शेयर है वो एचडीएफसी का है। एचडीएफसी का मार्केट कैपिटल अगर हम बात, हम बात करें तो बारह लाख अड़तीस हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है। और वहीं पे अगर आप करंट प्राइस की बात करें तो sixteen hundred twenty five rupees का करंट प्राइस है, six thirteen hundred sixty three से लेकर सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी फोर का है। पी रेशियो एटीन का है, R O C seven point six percent के आसपास एंड सेवनटीन परसेंट के आसपास आर ओ ई है। अ, अगर आप देखेंगे तो ये बैंक का डेप्ट बेसिकली क्या होता है ना कि बैंक पैसे को सर्कुलेट करती है तो डेप्ट देती है, तो यहाँ पे ये वो डेप्ट यहाँ पे मेंशन होता है। तो बैंक में डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखने वाली चीज़ होती नहीं है खास। आप देख सकते हैं D I I holding, F I I holding which is phenomenal, almost all together close to eighty percent के आसपास D I I F I I holding है। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है, प्रमोटर ने इस स्टेक को नहीं रखा है। सेकंड जो लार्जेस्ट बैंक है वो है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक की अगर हम लोग बात करें ना तो एट लाख फिफ्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है, पी रेशियो एटीन का है, सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास का ये इस कंपनी का मतलब सर्कुलेटेड बिजनेस होता है, तो डेप्ट यहाँ पे दिखा दिया जाता है। पर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो बैंक में बिल्कुल मैटर नहीं करता। यहाँ पे भी प्रमोटर होल्डिंग जीरो परसेंट है, फोर्टी फोर पॉइंट फोर परसेंट के आसपास D I I holding है, फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास एफ आई आई होल्डिंग है। F I I D I holding की अगर बात करें तो डायरेक्टली आप देख सकते हैं नाइन्टी परसेंट के पास F I I D I holding है। यहीं पे अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे और इन्वेस्टर पैटर्न पे ध्यान देंगे ना तो आपको दिखेगा कि पब्लिक होल्डिंग सिर्फ इस, इस बैंक में पब्लिक होल्डिंग जो है वो 9.79% के आसपास पब्लिक होल्डिंग है, ठीक है। अब हम लोग का थर्ड बैंक है State Bank of India. State Bank of India की अगर हम लोग बात करें तो मार्केट कैपिटल जो है ये एक पीएसयू बैंक है, मार्केट कैपिटल seven lakh thirty thousand crore के आसपास है। आप देख सकते हैं इनका जो बिजनेस है वो 56 लाख करोड़ के आसपास का बिजनेस यहाँ पे दिखाया गया है। प्रमोटर होल्डिंग 57.5% है। जी हाँ, ये जो प्रमोटर होल्डिंग है वो स्टेट की जो प्रेस, हमारे जो कंट्री के जो प्रेसिडेंट हैं आज के डेट में द्रौपदी, श्री द्रौपदी मुर्मू, उनके पास, उनके अकाउंट में प्रेसिडेंट कोटा में ये सारे पीएसयूज के जो प्रमोटर होल्डिंग होते हैं वो दिखाए जाते हैं। नाइन परसेंट के आसपास का प्रॉफिट ग्रोथ है, eleven percent F I I holding है, D I I holding twenty three percent है। यहाँ पे भी अगर आप इन्वेस्टर पैटर्न पे ध्यान देंगे ना तो आपको दिखेगा कि इन्वेस्टर पैटर्न में पब्लिक होल्डिंग सिर्फ और सिर्फ सेवन परसेंट के आसपास की पब्लिक होल्डिंग है। अगर इसमें हम बता दें नाइन्टी थ्री परसेंट जो शेयर है वो एदर प्रमोटर के पास है, एफ I I के पास है, डी I I के पास है। ये एक बहुत अच्छा साइन होता है। थर्ड जो बैंक है वो है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक का मार्केट कैपिटल की अगर हम लोग बात करें तो three lakh sixty one thousand crore के आसपास का मार्केट कैपिटल है। आर ओ सी ई जो है seven point eight six percent है, R O E fifteen point one percent है, प्रमोटर होल्डिंग twenty five point nine percent है, प्रॉफिट ग्रोथ फोर्टीन पॉइंट टू परसेंट है, ट्वेंटी सेवन परसेंट का डी I I holding है एंड थर्टी थ्री परसेंट के आसपास की एफ I I holding है। यहीं पे अगर आप यहाँ पे भी इन्वेस्टर पैटर्न देखेंगे तो आपको थर्टीन परसेंट का ही सिर्फ पब्लिक होल्डिंग देखने को मिलेगी। एक्सिस बैंक जो है last but not the least fifth largest, fifth top fifth bank में आता है एंड फिफ्थ नंबर पे ये बैंक है। nifty बैंक की हम लोग बात कर रहे हैं। nifty बैंक जो है एक इंडेक्स है जिसे एस एन एस सी द्वारा पब्लिश किया जाता है। तो अगर हम लोग बात करें मार्केट कैपिटल का तो six three lakh sixty thousand crore के आसपास का मार्केट कैपिटल है। नाइन ट्वेंटी वन से लेके हाई जो है थर्टीन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ के आसपास का हाई लगा है। करंट प्राइस जो है four sixteen hundred one thousand one hundred sixty six rupees का करंट हाई है। पी रेशियो जो है वो थर्टीन का पी रेशियो है। आर ओ सी जो है सेवन पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट का है। आर ओ ई जो है एटीन पॉइंट फोर परसेंट के आसपास का है। प्रमोटर होल्डिंग eight point three one percent के आसपास है। डेप्ट इसमें बिल्कुल बहुत मतलब वही बिजनेस वाला है, बैंक वाला सीन है। Promoter holding F I fifty three percent, F I I holding fifty three percent, sorry promoter holding eight percent, F I I holding fifty three percent and D I I holding thirty one percent के आसपास है। यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टर पैटर्न की बात करें तो आपको दिखेगा कि एक्सिस बैंक में सिर्फ सिक्स परसेंट होल्डिंग पब्लिक की है, बाकी सारी की सारी होल्डिंग जो है वो इधर प्रमोटर के पास है या एफ I I या डी I I के पास है। ये बहुत अच्छा साइन होता है। अब आपको करना क्या है, गूगल में जाके बस टाइप करना है nifty बैंक, और जब आप इसको स्क्रॉल कर रहे होंगे ना, नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिखेगा एक वेबसाइट जो कि एनएसई का वेबसाइट है, nifty इंडेक्स डॉट कॉम। ठीक है, ये एनएसई का लोगो लगा हुआ है, एनएसई की वेबसाइट है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप रीडायरेक्ट कर जाएंगे nifty बैंक के सेक्टोरियल इंडेक्स फंड में। और जब आप इंडेक्स फंड में जाके थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे एक फैक्ट शीट है, आपको दिख रहा होगा डाउन डाउन डाउनलोड सेक्शन में फैक्ट शीट है। इस फैक्ट शीट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप लैंड करेंगे एनएसई इंडेक्सोग्राम। इस एनएसई इंडेक्सोग्राम का लास्ट मंथ का जो लास्ट ट्रेडिंग डेज था वो थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई था। तो इस थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को ये अपडेट किया गया। हालांकि अगर चेंज नहीं होता है तो as it is same report आपको हर महीने देखने को मिलेगा।
पर आज के डेट में जो टॉप फिफ्थ लार्जेस्ट बैंक है वो एच डी एफ सी है, आई सी आई है, State Bank of India, Kotak Mahindra Bank, Axis Bank, जिसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया है। इनके अलावा जो अदर फाइव हैं जो टॉप टेन में आते हैं वो है Indus IndusInd in bank, Federal Bank, Bank of Baroda, Punjab National Bank, A U Small Finance Bank. ये टॉप टेन बैंक है जो कि बेसिकली nifty बैंक को दिखाते हैं। ये video इतना ही था। अगर आपको लगता है कि मुझे किसी भी म्यूचुअल फंड, ईटीएफ या फिर शेयर के बारे में एनालिसिस करना चाहिए या आपको मेरे साथ कनेक्ट करना है तो कमेंट सेक्शन में आप बिल्कुल मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं। हम हर एक कमेंट का रिस्पॉन्ड करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं किसी नए video में, किसी नए टॉपिक पे, किसी नए शेयर पे। तब तक के लिए stay tuned, take care, thank you so much guys. Do subscribe this video and do subscribe this channel and like this video. और एक बात और देखिए, जब भी आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करेंगे ना तो आप मेक श्योर कीजिएगा कि जो भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे वो बेस्ट शेयर में कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ स्मॉल कैप अपने पोर्टफोलियो में रखेंगे तो एक टाइम ऐसा भी आएगा जब स्मॉल कैप में करेक्शन होगा तो आपका पूरा का पूरा पोर्टफोलियो हिल गया होगा। तो मेक श्योर आप जब भी पोर्टफोलियो बनाएं तो डाइवर्सिफाइड रखें, थोड़े से लार्ज कैप भी उसमें रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मिड कैप रखने ज़रूरी है, स्मॉल कैप रखने ज़रूरी है। अपने रिस्क कैपिटाइट के हिसाब से अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे कुछ ऐसे भी फ्रेंड हैं, इस चैनल पे आपको उस video भी मिल जाएगा, फाइव करोड़ पोर्टफोलियो का एक video है मेरे चैनल पे, आप जाके देखेंगे तो चैनल के होम पेज में आपको दिख जाएगा। साढ़े पाँच करोड़ रुपया उन्होंने अपने पोर्टफोलियो बनाया है, साढ़े पाँच करोड़ रुपये का पोर्टफोलियो बनाया है और वो पोर्टफोलियो दो करोड़ रुपए नुकसान में है। तो आप देख सकते हैं थर्टी परसेंट पूरा का पूरा पोर्टफोलियो करेक्टेड है। क्यों? क्योंकि उन्होंने साढ़े पाँच करोड़ रुपए सीधे के सीधे एक ही शेयर में लगा दिए। मतलब ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। सिर्फ उनके पास उनके पोर्टफोलियो में दो shares हैं जिसमें से नाइन्टी एट परसेंट पैसा जो लगा हुआ है वो एक ही शेयर में लगा हुआ है। ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाइए और डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रहेगा तो over the period of time आपको डेफिनेटली प्रॉफिट मिलेगा। मिलते हैं किसी नए video में, किसी नए टॉपिक पे, किसी नए सलाह के साथ। Bye bye, take care, thank you so much guys. Do subscribe this video and do subscribe this channel, like this video.